आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि name the part of general cortex in dicot root which is made up of barrel shaped cells. Okay, तो अपना जो कॉर्टेक्स होता है हमें उसका वो पोर्शन बताना है जो किसका बना है, बैरल शेप्ड सेल्स का बना है डाइकॉट रूट के अंदर। तो देखो यहाँ पर हमने डाइकॉट रूट का ट्रांसवर्स सेक्शन पेस्ट करा है। ओके, कॉर्टेक्स जो होता है in case of dicot root उसके दो पोर्शंस होते हैं, ठीक है। एक तो यहाँ पे मेंशन कर रखा है, एक अपना आता है क्या, जनरल कॉर्टेक्स, ठीक है, और कॉर्टेक्स का जो इनर मोस्ट लेयर होता है उसको हम क्या कहते हैं, एंडोडर्मिस। वहीं पे स्टेम के अंदर कॉर्टेक्स जो होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। कौन कौन सा, एक होता है अपना हाइपोडर्मिस, ठीक है, फिर होता है अपना जनरल कॉर्टेक्स, और यहाँ पे भी इनर मोस्ट कौन सा होता है अपना एंडोडर्मिस। तो अपना जो रूट होता है वहाँ पे बेसिकली हाइपोडर्मिस वाला पोर्शन जो होता है कॉर्टेक्स का वो एब्सेंट होता है। ओके, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, जनरल कॉर्टेक्स ही उसकी जगह ले लेता है। तो हमसे ये पूछा है यहाँ पे कि जो बैरल शेप सेल्स होते हैं, ठीक है, वो कौन से होते हैं या कौन सी लेयर के होते हैं। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, एंडोडर्मिस। एग्जाम में जो क्वेश्चंस होते हैं यूजली वन मार्क में आते हैं, हमें सिर्फ वन वर्ड में आंसर करना होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन का अपना आंसर क्या हो जाएगा, एंडोडर्मिस। ये हम इस डायग्राम के हेल्प से समझ भी लेते हैं। देखो ये पूरा पोर्शन जो है कॉर्टेक्स का है। कॉर्टेक्स के अंदर जो यहाँ पे सेल्स दिख रहे हैं आपको, बैरल शेप सेल्स, ठीक है, ये जो बैरल शेप सेल्स बने हैं कुछ इस तरीके के, ये होता है अपने एंडोडर्मिस के सेल्स, ठीक है। और उसके बाद अपना क्या स्टार्ट हो जाता है, पेरिसाइकल। अब रूट के अंदर एंडोडर्मिस जो होते हैं ये पोजेस करते हैं एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स। क्या इनके ऊपर प्रेजेंट होती हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। अब मैं यहाँ पे एक थ्री डी स्ट्रक्चर बनाता हूँ अपने एंडोडर्मल सेल का, ठीक है। तो मान लेते हैं ये अपना क्या है, एंडोडर्मल सेल। ओके, ये एंडोडर्मल सेल हो गया। तो उसकी रेडियल और टेंजेंशियल वॉल्स पे, यानी कि इस वाली वॉल्स पे और इस वाली वॉल्स पे प्रेजेंट होता है सुबरिन का स्ट्रिप। कौन से केमिकल का, एग्जाम में हमसे पूछते हैं कि सुबरिन का स्ट्रिप जो होता है वो कौन सी लेयर में प्रेजेंट होता है या कैस्पेरियन स्ट्रिप जो होती है वो कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो एंडोडर्मिस ऑफ रूट। ओके, ये जो सुबरिन होता है अपना इम्परमेबल होता है टू एच टू ओ। तो ये किसमें हेल्प करता है कि जो एक्सेस ऑफ वाटर होता है, ठीक है, उसको वैस्कुलर टिश्यू से कॉर्टिकल जगह पे जाने नहीं देता, ठीक है, क्योंकि ये कैसा है, इम्परमेबल है टू वाटर। ओके, तो बेसिकली एग्जाम में हमसे ये जरूर पूछेंगे ही, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सुबरिन जो होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, तो एंडोडर्मल सेल्स पे। कैस्पेरियन स्ट्रिप्स भी कह सकते हैं, ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है, तो एंडोडर्मल सेल्स पे, ठीक है, और स्पेशली किसके, रूट्स के। साथ ही साथ अपना जो एंडोडर्मल सेल्स होते हैं इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं क्या, स्टार्च ग्रेन्स भी। लेकिन ये स्टार्च ग्रेन्स जो होंगे हमें ज़्यादातर किसमें देखने को मिलेंगे, स्टेम के एंडोडर्मिस में।
ओके, इसलिए स्टेम के केस में अपना जो एंडोडर्मिस होता है उसको हम स्टार्च शीथ भी कहते हैं। ओके, फिलहाल के लिए अपना आंसर जो होगा वो सिर्फ क्या होगा, एंडोडर्मिस। बाकी जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई थी सारी क्या है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। Okay, thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।